Hi, welcome to my channel the floral vibes. एक बार फिर मैं आप लोग के साथ सकुलेंट Unboxing करने वाली हूँ और इस बार भी मैंने Plant Orbit से ही परचेज़ किए हैं। तो ये जो होल आप देख रहे हैं ये एयर इन आउट के लिए इन्होंने रखा है और ये जो है बोथ साइड में ही है। तो चलिए हम अब अपना प्लांट देख लेते हैं। तो रेनी सीज़न में जो है प्लांट परचेज़ करना काफ़ी जो है प्रॉब्लम करता है, डैमेज होने का ख़तरा बना रहता है। इसलिए मैं मैं हमेशा एडवाइस करती हूँ कि रेनी सीज़न में आप प्लांट बिल्कुल भी ना ख़रीदें। बट इस बार मैंने थोड़ा रिस्क लेके अपने लिए कुछ सकुलेंट ऑर्डर की हूँ। तो चलिए हम देख लेते हैं कि मुझे कैसा प्लांट जो है रिसीव हुआ है। तो इन्होंने बॉक्स में जो है तीन पैकेट में सकुलेंट पैक किए हैं। तो पहला जो ये पैक है पैकेट है इसमें दो सकुलेंट है। तो ये जो है मेरा पहला सकुलेंट हम देखेंगे, ये है लक्ष्मी कमल। वाह, आप देख सकते हैं ये कितना प्यारा, कितना सुंदर प्लांट है। और इसकी जो है एक पप्स जो टूट गई है, शायद मेरे हाथों से ही टूटी होगी। तो इनमें बहुत सारे जो है पप्स लगे हुए हैं। ये प्लांट काफ़ी अच्छा लग रहा है, काफ़ी हेल्दी है। आप मदर प्लांट को भी देख सकते हैं, ये काफ़ी हेल्दी है। और इसके छोटे छोटे पप्स जो है ये छोटे नहीं है, डिसेंट साइज़ में है। आप देख सकते हैं इनको मैं अभी भी आ, मतलब मदर प्लांट से सेपरेट कर सकती हूँ। बट आप देखिए ये काफ़ी सुंदर, काफ़ी अच्छा है। बट मैं अभी इनको सेपरेट नहीं करूँगी। तो इनकी जो है पप से जो है रूट उलझ गई है, तो इनको थोड़ा केयरफुली निकालना पड़ेगा। आप देख सकते हैं ये प्लांट जो है काफ़ी सुंदर, काफ़ी अच्छा है। तो ये मुझे ओनली फिफ्टी रुपीज़ में मिला है। ये काफ़ी मुझे पसंद आ गया, ये काफ़ी अच्छा है, ओनली फिफ्टी रुपीज़। चलिए अब हम अपना नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट जो प्लांट आप देख रहे हैं ये है चॉकलेट सीडम। और आप देख सकते हैं ये प्लांट काफ़ी बड़ा है और इसकी कलर भी काफ़ी वाइब्रेंट है और काफ़ी अच्छा। इन्होंने दो प्लांट और वो भी दो बेबीज़ के साथ में है। ये काफ़ी अच्छा हेल्दी प्लांट है। इसकी कुछ एक लीफ जो है वो टूट गई है, बट ये आप देखिए क्लोज़अप में इसकी कलर देखिए आप, कितना सुंदर चॉकलेटी कलर है ये। तो ये है चॉकलेटी सीडम और ये मुझे ओनली फोर्टी रुपीज़ में मिला है। आप देख सकते हैं दो प्लांट और दो बेबी प्लांट भी इसके साथ में है। फोर्टी रुपीज़ में काफ़ी अच्छा है ये प्लांट।
तो इसीलिए मैंने इनसे जो है रेनी सीज़न होने के बावजूद भी कुछ एक सकुलेंट परचेज़ किए हैं, क्योंकि सकुलेंट जो है मुझे चाहिए था वो इनके पास काफ़ी कम रेंज में मुझे मिले मिल रहे थे, तो इसीलिए मैंने इनको परचेज़ किए हूँ। तो ये जो थर्ड आप देख रहे हैं ये है इचेवेरिया मेलाको और इसकी आप कलर देखें कितना प्यारा चॉकलेटी कलर का है ये। एक्चुअल में ये चॉकलेटी कलर का नहीं है, बट ये थोड़ा रेडिश टाइप का है और इतने टाइम तक ये बॉक्स में था इसीलिए इसका कलर थोड़ा चॉकलेटी लग रहा है, पर ये डीप ब्राउनिश कलर का होता है। इसको जब आप प्रॉपर सन दोगे तो ये पूरा ब्राउन कलर में हो जाएगा। काफ़ी सुंदर लगता है ये इचेवेरिया। तो ये मुझे सिक्सटी रुपीज़ में मिला है, जो कि काफ़ी मुझे अच्छा लगा। इचेवेरिया फिफ्टी सिक्सटी रुपीज़ में कहीं मिलता नहीं है, बट Plant Orbit जो है वो काफ़ी सस्ते प्लांट हमें प्रोवाइड करते हैं। चलिए अब हम अपना नेक्स्ट प्लांट देख लेते हैं। नेक्स्ट जो प्लांट है वो है इचेवेरिया ब्लू एल्फ। और आप देखें ये वाव, इसकी जो है कितना सारा प्लांट है इसमें। एक प्लांट में ही बहुत सारा पप्स, बड़े बड़े पप्स है और मदर प्लांट में एक फ्लावर भी हुई है। तो इसकी रूट आप देखिए, रूट जो है वो पूरा इसमें फंस गया है। और ये देखिए पहला बेबी, ये सेकंड है और ये छोटा सा पप यहाँ पे भी है, ये छोटा सा है। और मदर प्लांट के साथ में ये बड़े बड़े दो साइड में दो जो है ये भी पप्स ही है, बड़ा है ये। और मदर प्लांट में ये फ्लावर है, आप देख सकते हैं ऑरेंज कलर का कितना सुंदर लग रहा है। मैं आपको दिखा नहीं पा रही हूँ, ये काफ़ी खूबसूरत लग रहा है ये फ्लावर। तो ये है इचेवेरिया ब्लू एल्फ। और मैं एक बात बता दूं कि इसकी जो टिप्स है, मतलब टॉप का जो पोर्शन है ना, वो सन में जो है पिंकिश हो जाते हैं, पिंक कलर का हो जाता है। आप अगर इनको प्रॉपर सन दोगे तो ये जो है अपना कलर चेंज करेगा और ये पिंक में हो जाएगा। और इसकी जो है प्राइस है फोर्टी रुपीज़। फोर्टी रुपीज़ में आप देख सकते हैं मुझे कितना बड़ा प्लांट जो है रिसीव हुआ है, जो कि काफ़ी अच्छा है। इसीलिए मैं Plant Orbit से परचेस करती हूँ। नेक्स्ट प्लांट देख लेते हैं। नेक्स्ट प्लांट थोड़ा डैमेज हो गया है, आप देख सकते हैं। ये है पैचीफाइटम कॉम्पैक्टम।
पेचीफाइटम कॉम्पैक्टम। तो ये जो है इनकी आप देखिए इस साइड के सारे लीव्स जो है गिर गए हैं और ये ये वो सारे लीफ हैं जो गिर गए, ये ट्रांजिट में जो है डैमेज हो गए थे मे बी। तो इनकी जो है लीफ की आप कटिंग देखिए, ये डायमंड शेप में कितना खूबसूरत लग रहा है, बट ये थोड़ा डैमेज है तो मैं इनको बाद में रिकवर कर लूँगी। तो ये मेरे कुछ प्लांट थे। एक्चुअल में मैंने सिक्स प्लांट परचेज़ की थी, बट मुझे बस फाइव ही प्लांट रिसीव हुए हैं, तो मैं इन्हें कंप्लेंट करूँगी बाद में। तो ये था मेरा कुछ प्लांट। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। आप मुझे सपोर्ट करें, मैं आपके लिए ऐसे और भी वीडियोस लेके आऊँगी। Thank you for watching.